आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। उपराष्ट्रपति शनिवार को चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार प्रदान करेंगे। प्रदेश को मिलेगा सर्वश्रेष्ठ राज्य का प्रथम पुरस्कार। राज्य शासन ने कोविड 19 के दौरान प्रोटोकॉल और लॉकडाउन उल्लंघन से संबंधित प्रकरणों को वापस लेने का दिया आदेश। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर जबलपुर में दिव्यांगजन, ट्रांसजेंडर, कैंसर तथा थैलेसीमिया के रोगी भी करेंगे योग अभ्यास। और सिवनी मालवा के कॉलेज में मिली सैनिटरी पैड वेटिंग और डिस्पोजल की सुविधा। अब समाचार विस्तार से। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ शनिवार को नईदिल्ली में चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार प्रदान करेंगे। जल शक्ति मंत्रालय ने चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के लिए कुल 41 विजेताओं की घोषणा की है। मध्यप्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य के प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। वहीं इंदौर नगर निगम को सर्वश्रेष्ठ शहरी स्थानीय निकाय श्रेणी में द्वितीय पुरस्कार के लिए चुना गया है। प्रत्येक पुरस्कार विजेता को प्रशस्ति पत्र और एक ट्रॉफी से सम्मानित किया जाएगा। ये पुरस्कार सरकार की जल समृद्ध भारत की परिकल्पना साकार करने के लिए विभिन्न व्यक्तियों और संगठनों के अच्छे कार्यों और प्रयासों को प्रोत्साहित करने के लिए दिए जाते हैं। ये लोगों को पानी की उपयोगिता और जल के महत्व के बारे में जागरूक करने का प्रयास है। राज्य शासन ने वैश्विक महामारी कोविड 19 के दौरान प्रोटोकॉल तथा लॉकडाउन उल्लंघन से संबंधित दर्ज सभी साधारण आपराधिक प्रकरणों को वापस लेने का आदेश जारी किया है। इस संबंध में सभी जिलों के कलेक्टर्स को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। अपर मुख्य सचिव गृह डॉक्टर राजेश राजौरा ने बताया कि आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005, महामारी अधिनियम अठारह एवं भारतीय दंड धारा एक सौ अठासी, दो सौ उनहत्तर, दो सौ सत्तर तथा दो सौ इकहत्तर में आमजन के विरुद्ध दर्ज समस्त ऐसे आपराधिक प्रकरणों को वापस लिया जा रहा है, जिनमें अधिकतम दो वर्ष के कारावास का प्रावधान है। अतिभीषण चक्रवाती तूफान बिपरजॉय के आज रात करीब 9 से 10 बजे के बीच गुजरात के कच्छ जिले के जखाऊ बंदरगाह के पास टकराने की आशंका है। राज्य राहत आयुक्त आलोक पांडे ने बताया कि पिछले कुछ घंटों में चक्रवात की रफ्तार में कमी आई है। मौसम विभाग के अनुसार तूफान की गति अभी धीमी हुई है, लेकिन खतरा बना हुआ है। मौसम विभाग के अनुसार चक्रवात के गुजरात के मांडवी और पाकिस्तान के कराची के बीच सौराष्ट्र और कच्छ और उससे सटे पाकिस्तान के तटों को 150 किलोमीटर प्रति घंटे हवा की रफ्तार से पार करने की संभावना है। राज्य सरकार ने अब तक आठ जिलों में चौरानवे हजार से अधिक लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भेजा है।
एमएसएमई को प्रोत्साहन एवं उन्हें वैश्विक स्तर पर स्थापित करने के उद्देश्य से राज्य सरकार द्वारा 19 जून को भोपाल में एमएसएमई सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। सम्मेलन में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख एल मांडविया एवं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान शामिल होंगे। खंडवा जिला व्यापार एवं उद्योग केंद्र महाप्रबंधक ने बताया कि एक दिवसीय सम्मेलन में प्रदेश की एक हजार से अधिक एमएसएमई इकाइयाँ सहभागिता करेंगी। इन सफल इकाइयों को सम्मान देने के लिए उद्यमियों को पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। उद्यमों को बढ़ावा देने के लिए देश के प्रतिष्ठित संस्थानों के साथ एमओयू भी निष्पादित किए जाएँगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज गलवान घाटी में देश की रक्षा करते हुए प्राणों की आहुति देने वाले वीर जवानों को श्रद्धांजलि दी। ट्वीट संदेश में श्री सिंह ने कहा कि इन सैनिकों की वीरता और बलिदान आने वाली पीढ़ियों को प्रेरित करता रहेगा। जून 2020 में अभूतपूर्व चीनी आक्रमण का सामना करते हुए 20 से अधिक भारतीय सैनिकों ने देश की भूमि की रक्षा करते हुए प्राणों की आहुति दी थी। समाचारों में वक्त है एक छोटे से अंतराल का।
माननीय प्रधानमंत्री अपने मन की बात इस बार साझा करेंगे 18 जून सुबह 11 बजे। आप भी माननीय प्रधानमंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं। इसके लिए आप अपने सुझाव 16 जून तक टोल फ्री नंबर one eight double zero double one seven eight double zero पर रिकॉर्ड कर सकते हैं या फिर वन नाइन डबल टू पर भी कॉल कर सकते हैं। नमो ऐप या माई गव के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं। तो याद रखें, रविवार 18 जून सुबह 11 बजे मन की बात।
यही तो मन की बात है जन जन से नाता होना।
अंतराल के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का राष्ट्रीय स्तर का कार्यक्रम इस वर्ष 21 जून को जबलपुर के गैरिसन ग्राउंड पर होगा। योग कार्यक्रम का सीधा प्रसारण देश के अलावा दुनिया के 80 देशों में किया जाएगा। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग है। जबलपुर में विभिन्न स्थानों पर होने वाले सामूहिक योगाभ्यास कार्यक्रमों का डॉक्यूमेंटेशन होगा और ड्रोन कैमरे से रिकॉर्डिंग भी की जाएगी। जबलपुर शहर में सामूहिक योगाभ्यास कार्यक्रम में करीब एक लाख पच्चीस हजार नागरिकों के शामिल करने की योजना बनाई गई है। गैरिसन ग्राउंड पर होने वाले कार्यक्रम में पंद्रह हजार चिन्हित प्रतिभागी शामिल होंगे। नवाचार के तौर पर दिव्यांगजन, ट्रांसजेंडर, कैंसर तथा थैलेसीमिया के रोगियों की भी सामूहिक योगाभ्यास कराया जाएगा। जबलपुर में योग दिवस के राष्ट्रीय कार्यक्रम को ध्यान में रखते हुए आज से गतिविधियाँ प्रारंभ कर दी गई हैं। प्रसिद्ध पर्यटक स्थल भेड़ाघाट और बरगी बाँध के साथ पचास उद्यानों को भी सामूहिक योगाभ्यास होगा। दुबई में भारतीय महावाणिज्य दूतावास, स्काईलाइन यूनिवर्सिटी और खेल परिषद शारजाह के सहयोग से 18 जून रविवार को नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाएगा। दुबई और उत्तरी अमीरात के लगभग 5000 निवासियों की अनुमानित भागीदारी के साथ इस कार्यक्रम का उद्देश्य योगाभ्यास और इसकी वैश्विक प्रासंगिकता को बढ़ावा देना है।
इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य नर्सों, विद्यार्थियों, भारतवंशियों तथा संयुक्त अरब अमीरात के अंतर्राष्ट्रीय समुदाय सहित अग्रिम पंक्ति के कर्मियों को एक साथ लाना है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर होने वाले कार्यक्रमों में भागीदारी और योग प्रदर्शन के लिए महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर भरत मिश्रा और खेल प्रभारी डॉक्टर विनोद कुमार सिंह ग्रामोदय परिवार के लोगों को योग का प्रशिक्षण दे रहे हैं। विवेकानंद सद्भावना खुला सभागार और नानाजी परिसर और निवास के करीबी योग केंद्रों में ग्रामोदय विश्वविद्यालय के शिक्षक, अधिकारी, कर्मचारी और छात्र छात्राएँ पिछले 11 जून से सतत योग अभ्यास कर रहे हैं। वहीं दीनदयाल शोध संस्थान में मुख्य योग प्रशिक्षक डॉक्टर तुषारकांत शास्त्री ने विभिन्न संस्थाओं के 200 मेंटरों को प्रशिक्षण प्रदान किया था। नर्मदापुरम जिले में पहली बार किसी शिक्षण संस्था में सैनिटरी पैड मशीन उपलब्ध कराई गई है। जिले के सिवनी मालवा के शासकीय कुसुम स्नातकोत्तर महाविद्यालय की पूर्व छात्र समिति ने सैनिटरी पैड वेटिंग और डिस्पोजल मशीनों की सुविधा प्रदान की है। समिति ने ये निर्णय महाविद्यालय में अध्ययनरत साठ फीसदी से अधिक छात्राओं की जरूरत को देखते हुए लिया है। महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर राजेश कुमार रघुवंशी ने पूर्व छात्र समिति के अध्यक्ष और सदस्यों का आभार व्यक्त करते हुए बताया कि पूर्व छात्रों की जागरूकता और सकारात्मक पहल पर महाविद्यालय ने भी कुछ कदम उठाए हैं। छात्राओं के लिए नवीन गर्ल्स कॉमन रूम भी बनाया जा रहा है। जबलपुर में कॉलेज अब छात्रों से मनमानी फीस नहीं वसूल पाएँगे। महाविद्यालयों में छात्रों से मनमानी फीस लेने के मामले में रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय प्रशासन ने कॉलेजों की निगरानी के लिए तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किया है। विश्वविद्यालय के कुलसचिव दीपेश मिश्र के मुताबिक कमेटी ज्यादा फीस लेने से जुड़े मामलों की जाँच कर रिपोर्ट देगी और फिर जाँच में दोषी पाए जाने वाले कॉलेज के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अब समाचार कुछ संक्षेप में। कटनी जिले भी महिलाओं और बालिकाओं को सुरक्षित वातावरण प्रदान करने के लिए 12 जून से 19 जून तक आठ दिवसीय विशेष अभियान चलाया जा रहा है। झाबुआ में कलेक्टर ने स्वास्थ्य विभाग द्वारा किए जा रहे सिकल सेल टेस्टिंग कार्य का निरीक्षण किया और लोगों से निःशुल्क सिकल सेल टेस्ट करवाने की अपील की। देवास जिले में भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार विधानसभा निर्वाचन के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग मशीनों की प्रथम स्तरीय जाँच प्रारंभ की गई है। पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग मंत्री महेंद्र सिंह सिसोदिया कल गुना जिले में विभिन्न लोकार्पण एवं भूमि पूजन कार्यक्रमों में शामिल होंगे। धार में 19 जून को विश्व सिकल सेल दिवस पर समस्त विकासखंड में विशेष अभियान चलाकर अधिक से अधिक सिकल सेल स्क्रीनिंग जाँच की जाएगी। आगरमालवा में किसानों की मुआवजा राशि में हेराफेरी करने पर कलेक्टर ने तीन पटवारियों को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। शहडोल पुलिस विकसित एवं सुरक्षित समाज के निर्माण में महिला व पुरुष की समान सहभागिता को समझने के लिए अभिमन्यु अभियान चला रही है। इस अभियान की शुरुआत तेरह जून को हुई थी। मुरैना शहर में बैंक में खाता खुलवाने के नाम पर लोगों को ठगने की योजना बना रहे दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है और मध्य प्रदेश जनजातीय संग्रहालय में प्रत्येक शनिवार को नृत्य, गायन एवं वादन पर केंद्रित गतिविधि संभावना का आयोजन किया जा रहा है। इस बुलेटिन में बस इतना ही। अनुमति दीजिए। नमस्कार।